देश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर कहर बरपा रही है। इस बीच अठारह प्लस लोगों के टीकाकरण पर सरकार जोर दे रही है। वहीं वैक्सीन सेंटर पर भी टीकाकरण के लिए मारामारी शुरू हो गई है। देश में तेजी से टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। युवाओं को बड़ी तादाद में वैक्सीन लगाई जा रही है। वहीं इस बीच वैक्सीन को लेकर कई तरह की अफवाहें भी चल रही हैं। वैक्सीन को लेकर sex संबंधी कई सारे भ्रम समाज में फैले हुए हैं। ग्रामीण इलाकों में अभी भी संशय बरकरार है। सोशल मीडिया पर कई लोग टीका लगने के बाद sex करने को लेकर सवाल पूछ रहे हैं। क्या वैक्सीनेशन के बाद sex करना सेफ है? इस पर अब एक्सपर्ट सावधानी बरतने की सलाह दे रहे हैं। एक्सपर्ट्स की राय के मुताबिक वैक्सीन का दूसरा डोज लगने के बाद महिला और पुरुषों को कॉन्डम जैसे साधनों का उपयोग करना चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कोलंबिया एशिया हॉस्पिटल गाजियाबाद के इंटरनल मेडिसिन के डॉक्टर दीपक वर्मा ने कहा, सार्स कोव टू एक नोवल वायरस है और वैक्सीन इसे निस्तेज करने का काम करती है। उन्होंने कहा कि हालांकि ये कहना अभी जल्दबाजी होगी कि कोरोना वैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट होगा या नहीं और क्या sex करने पर यह महिला या पुरुषों को प्रभावित करेगा। हालांकि डॉक्टर ने इस बात का संकेत जरूर दिया है कि इस समय sex करने में बचाव रखा जा सकता है। coronavirus से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहें हमारे चैनल के साथ।